नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हम सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel government employee news में। दोस्तों, यदि आप एक NPS सब्सक्राइबर हैं तो ये वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ पर NPS से जुड़े हुए बहुत सारे क्वेश्चन, जैसे कि रिटायरमेंट के बाद में कितनी मिलेगी पेंशन आपको, आपका जो पैसा कट रहा है वो कहाँ जा रहा है, उसे कहाँ निवेश किया जा रहा है, उसके बाद में कौन-कौन से टैक्स बेनिफिट यहाँ पर आपको मिल रहे हैं, और यदि आपका mobile नंबर और, और email id आपको अपडेट करनी है तो उसकी की क्या प्रोसेस है, और यदि आपको कुछ पैसा निकालना है या फिर पार्सली विड्रॉल करना है तो उसकी प्रोसेस क्या है। तो इससे जुड़े हुए लगभग पंद्रह प्रश्नों के बारे में इस वीडियो में जानकारी दी गई है NSDL की तरफ से। तो ये वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण और बड़े काम का है, तो वीडियो पूरा देखें, जानकारी पसंद आए वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक आपके दोस्तों के साथ में आप इसको शेयर करें जिससे वो भी इसके बारे में जान सकें। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं ये पूरा वीडियो।
नमस्कार, आपका स्वागत है इस क्वेश्चन आंसर सेशन में, जिसमें हम गवर्नमेंट सब्सक्राइबर से जुड़े कुछ सवालों के जवाब देने की कोशिश करेंगे। हमने आपसे कलेक्ट किए गए क्वेश्चन स्लिप में से क्वेश्चन को सिलेक्ट करके उसे सीक्वेंशियल ऑर्डर में अरेंज किया है। आपकी सुविधा के लिए ये क्वेश्चंस हमने स्क्रीन पे भी दर्शाया है। कुछ सवाल गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट सब्सक्राइबर के लिए कॉमन है, जिनके जवाब हमने इस तरीके के दूसरे वीडियो में दिया है। इनमें से कुछ सवालों के जवाब आपको दिए गए फोल्डर में उपलब्ध FAQs में भी है। सर शुरू करें।
बिल्कुल।
पहला सवाल ये है, सब्सक्राइबर कहते हैं मुझे मेरा प्राण कार्ड नहीं मिला है, उसे प्राप्त कैसे कर सकते हैं?
गवर्नमेंट सब्सक्राइबर को तो ये पता ही होगा कि कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय जब सर्विस ज्वाइन करता है तो स्टार्टिंग फॉर्मेलिटी, जो ज्वाइनिंग फॉर्मेलिटीज़ के साथ उनका NPS account opening form भी भरा जाता है। ये account opening form DDO authorise करके अपने हायर ऑफिस यानी पीएओ या पे एंड अकाउंट ऑफिस या फिर डीटीओ यानी district treasury office state government के केस में अगली कार्यवाही के लिए भेज देता है। पीएओ उसे ऑथराइज करता है, उसकी जांच करता है और वो फॉर्म सीआरए के पास भेजा जाता है प्रान जनरेट करने के लिए। फॉर्म मिलने के बाद सीआरए प्रान जनरेट करके आपका प्रान कार्ड 10 दिन के अंदर डिस्पैच कर देता है और साथ ही प्रान जनरेट होने के बाद आपको इसकी सूचना अलर्ट द्वारा दी भी जाती है। सीआरए प्रान कार्ड आपके पीएओ को भेजता है, पीएओ आगे आपके डीडीओ को भेजता है ताकि वो सब्सक्राइबर को प्रान कार्ड डिस्ट्रीब्यूट कर सके। साथ ही सीआरए सब्सक्राइबर को जैसे प्रान कार्ड डिस्पैच होता है एक अलर्ट भी भेजता है जिसके ज़रिए आप अपना प्रान कार्ड डिस्पैच की स्टेटस को ट्रैक कर सकें। कहने का मतलब ये है कि आपको प्रान फॉर्म आप जब सबमिट करते हो आपके ऑफिस के पास तो उसके पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपको प्रान कार्ड मिलना अपेक्षित है। लेकिन अगर किसी कारणवश आपको ये प्रान कार्ड नहीं मिला है तो आप उसे दोबारा प्राप्त भी कर सकते हैं और इसके लिए आपको एक रीप्रिंट रिक्वेस्ट आपके पीओ या फिर डीटीओ को देनी पड़ेगी। पीओ या डीटीओ उसे प्रोसेस करेगा सिस्टम में और आपको नया पैन कार्ड प्रिंट करके भेजा जाएगा। लेकिन इससे भी आसान तरीका है कि आप अपने पैन और पासवर्ड यूज़ करके सीआरए सिस्टम में लॉगिन करके आप अपना ई पैन कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हो। इसे आप कलर प्रिंट निकालिए और आपके रिकॉर्ड के लिए उसे लैमिनेट करके रखिए, जो बिल्कुल ओरिजिनल पैन कार्ड की तरह ही होता है।
सर, दूसरा सवाल कंट्रीब्यूशन के बारे में है, जो कि अक्सर हमारे अवेयरनेस प्रोग्राम में पूछा जाता है। सवाल है, मेरी सैलरी से NPS की कटौती तो हो रही है, लेकिन मेरे पैसे कहाँ और कैसे निवेश होता है?
सरकारी कर्मचारियों के सैलरी से जो NPS की कटौती होती है उसे निवेश करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने तीन पीएफएम की नियुक्ति की है। पीएफएम यानी पेंशन फंड मैनेजर। ये तीन पेंशन फंड मैनेजर है, SBI pension fund limited, UTI retirement solutions and LIC pension fund. ये तीन पेंशन फंड्स गवर्नमेंट के सब्सक्राइबर की जो कंट्रीब्यूशन है उसे एक पूर्व निर्धारित रेशो में निवेश करती है। उदाहरण के तौर पर अगर आपके सैलरी से अगर प्रति माह दो हज़ार रुपया NPS contribution कटौती होती है तो गवर्नमेंट उतनी ही मैचिंग कंट्रीब्यूशन यानी दो हज़ार रुपया देती है। सो हर महीने आपके NPS account में टोटल चार हज़ार रुपया निवेश होता है। ये चार हज़ार रुपया ये तीन पीएफएम जो मैंने कहा था एसबीआई, यूटीआई और एलआईसी को पूर्व निर्धारित रेशो में डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है निवेश करने के लिए। और ये पीएफएम को निर्देश ये दिए गए हैं कि उनको मिलने वाली जो NPS contribution है, जो वो निवेश कर रहे हैं, उनको वो मिनिमम 85% फिक्स इनकम सिक्योरिटीज़ में निवेश करने हैं, यानी कि government securities, corporate bonds etcetera. और maximum 15%, I repeat maximum 15% वो निवेश कर सकते हैं इक्विटी या इक्विटी रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट्स में।
सर, अगला सवाल काफ़ी इंटरेस्टिंग है, जिसमें सब्सक्राइबर लिखते हैं, मेरा आज के दिन मेरे सैलरी से NPS के लिए 2000 कटते हैं और मेरी उम्र 30 साल है, तो मुझे रिटायरमेंट के बाद कितनी पेंशन मिलेगी और इसके लिए क्या करना होगा?
रश्मि, तुमको पता ही होगा कि हर एक प्रोग्राम में हमें ये सवाल पूछा भी जाता है। तो देखिए कि आपको मिलने वाली पेंशन की राशि आपके NPS कॉर्पस और आप रिटायरमेंट के टाइम कौन सा पेंशन प्लान चुनते हो उस पर निर्भर होता है। जितनी ज़्यादा कॉर्पस उतनी ज़्यादा पेंशन। और अब आपके केस में आपके सैलरी से कटे हुए दो हज़ार रुपये और गवर्नमेंट का मैचिंग कंट्रीब्यूशन दो हज़ार रुपये, ऐसे चार हज़ार रुपये हर महीने NPS में निवेश होते हैं।
तो अगर आप देखो तो हर महीने चार हज़ार और आपकी उम्र तीस साल है तो अगले तीस साल तक आप सर्विस में रहोगे, तो ये तीस साल तक हर महीने चार हज़ार रुपये निवेश होते रहेंगे, तो लगभग आठ परसेंट रिटर्न है। हालांकि NPS ने दस से बारह परसेंट रिटर्न दिए हैं, लेकिन हम लोग थोड़ा मॉडरेट आठ परसेंट रिटर्न कंसिडर करेंगे तो सिर्फ आठ परसेंट रिटर्न से तीस साल में आपकी राशि लगभग पचास लाख से ऊपर हो जाएगी। अगर ये पचास लाख रुपए आपने पूरी की पूरी राशि, ये पूरे के पूरे पचास लाख रुपए अगर आपने पेंशन खरीदने के लिए दे दिए तो लगभग उससे आपको महीना छब्बीस हज़ार रुपया पेंशन मिलेगी। ये तो हम लोग देख रहे हैं कि आपकी आज की सैलरी से दो हज़ार रुपया कट रहे हैं, लेकिन आप तीस साल में जाहिर है कि आपका कुछ प्रमोशन होगा, आपको कई सारे इंक्रीमेंट मिलेंगे, तो उसके हिसाब से आपकी NPS contribution भी बढ़ती जाएगी। तो आप ही अंदाज़ा लगा सकते हो कि अगले तीस साल में आपका कॉर्पस कितना बढ़ने वाला है और उतनी ही मात्रा में आपको पेंशन मिलेगा। और ये पेंशन पाने की प्रक्रिया बिल्कुल सिंपल है। At the time of retirement आपको एक विड्रॉल रिक्वेस्ट फॉर्म भर के आपको ऑफिस में देना पड़ेगा और ऑफिस ये फॉर्म को प्रोसेस करके विड्रॉल रिक्वेस्ट इनिशिएट करेगा। विड्रॉल रिक्वेस्ट इनिशिएट होते ही आपका पेंशन शुरू हो जाएगा। NPS सब्सक्राइबर के लिए अलग अलग तरीके के पेंशन प्लान क्या उपलब्ध है, उससे मिलने वाली पेंशन की राशि के बारे में हमने डिटेल चर्चा एक हमारे एक वीडियो में की है जो हमारे चैनल पर उपलब्ध है। तो मैं ये आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप उस वीडियो को ज़रूर देखें, इससे आपके कई सवालों के, जो पेंशन के बारे में जो आपने अभी सवाल पूछा था, उसके कई सवालों का आपका जवाब उस वीडियो से मिल जाएगा।
सर, अगला सवाल NPS स्टेटमेंट के रिलेटेड है, जिसमें सब्सक्राइबर लिखते हैं, मुझे NPS स्टेटमेंट मिली है लेकिन उस स्टेटमेंट में कुछ महीनों की कटौती नहीं दिख रही है, ऐसा क्यों है?
रश्मि, हमारे प्रेजेंटेशन में हमने NPS के आर्किटेक्चर के बारे में चर्चा की है। जैसा कि हमने बताया था कि NPS का आर्किटेक्चर एक अनबंडल्ड आर्किटेक्चर है। इसका मतलब है कि हर एक एंटिटी को उनकी क्षमता के अनुसार, उनके एक्सपर्टाइज के अनुसार काम दिए गए हैं और उसी आर्किटेक्चर के हिसाब से कंट्रीब्यूशन अपलोड की जिम्मेदारी आपके नोडल ऑफिस की है। तो आपको तो पता ही होगा कि डीडीओ हर महीने आपका सैलरी बिल बनाता है, जिसमें सारे सरकारी कर्मचारियों को मिलने वाली सैलरी तथा उनसे होने वाली कटौती के बारे में जानकारी, पूरी जानकारी होती है। ये सैलरी बिल बना के वो अपने पीएओ या डीटीओ को अगली प्रक्रिया के लिए भेज देता है। पीएओ इस बेसिस पे आपके सैलरी से कंट्रीब्यूशन, NPS contribution की कटौती करता है और उसकी जानकारी हमारे सिस्टम में, NSDL CRA system में अपलोड करता है। साथ ही साथ अमाउंट जो है, आपकी जो कंट्रीब्यूशन अमाउंट, वो ट्रस्टी बैंक में डिपॉजिट करता है। अभी समझने वाली बात यह है कि ये दो प्रक्रिया जब तक पूरी नहीं करता आपका ऑफिस, तब तक आपके अकाउंट में आपका कंट्रीब्यूशन का क्रेडिट नहीं दिखेगा।
और एक बात है कि आपके अकाउंट में कंट्रीब्यूशन नहीं दिखेगा, वो ये है कि और एक रीज़न है, वो ये है कि अगर आपका ऑफिस किसी दो तीन महीने का कंट्रीब्यूशन कंबाइन करके एक महीने में कर देता है तो हो सकता है कि आपके ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट में आपको उसकी मंथ वाइज एंट्री ना मिले, या फिर किसी महीने का कंट्रीब्यूशन एरियर के रूप में अपलोड करता है तो आपको ये रेगुलर कंट्रीब्यूशन की एंट्री सब्सक्राइबर को उसके ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट में नहीं दिखेगी। तो क्योंकि आपने बताया है कि आप बीच में कुछ महीनों की कटौती जो है, आपके कंट्रीब्यूशन जो है वो आपके स्टेटमेंट में नहीं दिख रही है, तो मेरा ये सुझाव है कि आप तुरंत आपके नोडल ऑफिस से संपर्क करें। वहीं पे ही आपका री आपकी जो कंट्रीब्यूशन है, आपकी सैलरी से कंट्रीब्यूशन काटा हुआ है और पीओ ने अपलोड किया हुआ कंट्रीब्यूशन, इसका रिकन्सिलेशन करके आप पीओ ही आपको बता पाएगा कि आपका कंट्रीब्यूशन कहाँ गया है, क्या उसने अपलोड किया है या अपलोड किया है एरियर के तौर पे किया है या किसी महीने के साथ क्लब करके उसने कंट्रीब्यूशन अपलोड किया है। इसको आपकी तरफ से एज अ सब्सक्राइबर आपको मॉनिटर करने के लिए हम एक एसएमएस अलर्ट भेजते हैं। जैसे ही आपका कंट्रीब्यूशन क्रेडिट होता है हम एसएमएस अलर्ट भेजते हैं, तो आप खुद ही उस आपका कंट्रीब्यूशन क्रेडिट हुआ है कि नहीं इसे मॉनिटर कर सकते हैं। तो ऐसा है कि ये सब प्रक्रिया जो डीडीओ सैलरी बिल बनाता है, फिर उससे कंट्रीब्यूशन करता है, अपलोड करता है, ये एक्सपेक्टेड है कि सात तारीख तक, हर महीने की सात तारीख तक ये कंप्लीट होना ज़रूरी है। तो अगर हर महीने के सात तारीख तक आपको हमारी तरफ से NSDL CRA की तरफ से अगर कोई एसएमएस नहीं आया तो आप समझ लीजिए कि आपके अकाउंट में अभी तक कंट्रीब्यूशन क्रेडिट नहीं हुआ है। आप तुरंत अपने नोडल ऑफिस को कांटेक्ट कर सकते हैं। आपने कहा कि आपके कुछ महीनों का कंट्रीब्यूशन नहीं दिख रहा है, इसका मतलब है आपने बहुत दिन के बाद अपने ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट देखा है। तो मेरी ये गुजारिश है आपसे कि आप महीने में एक बार आपका ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट आपके लॉगिन से डाउनलोड करके ज़रूर देखिए, ताकि आपको समझ में आए कि कोई भी मंथ का कंट्रीब्यूशन अगर अपलोड नहीं हुआ है तो ये समझ आएगा और आप तुरंत उसका हल निकाल पाओगे आपके पीओ से कांटेक्ट करके।
सर, अगले दो सवाल जो है वो टैक्स रिलेटेड सवाल है। उसमें से पहला सवाल जो है वो गवर्नमेंट के साथ साथ बाकी सेक्टर के सब्सक्राइबर के लिए भी लागू होता है। इसमें सब्सक्राइबर लिखते हैं, मैं सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय हूँ, मेरे सैलरी से जो NPS की कटौती होती है उससे जुड़े टैक्स बेनिफिट के बारे में बताइए।
एज अ गवर्नमेंट सब्सक्राइबर आप NPS के कंट्रीब्यूशन के लिए दो तरह के टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं। एक, जो आपका सैलरी से जो कटौती होती है, आपका कंट्रीब्यूशन जो NPS में निवेश होता है वो आप इनकम टैक्स सेक्शन 80 CCD 1 के तहत आप उसका टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं।
लेकिन ध्यान रहे कि ये टैक्स बेनिफिट ओवरऑल सीलिंग जो 1.5 लाख है इसके अंदर ही आता है। अभी आप सबको तो पता ही होगा कि 1.5 लाख के अंदर बाकी सारे भी इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस होते हैं, यानी कि L I C, P P F, P F. तो मोस्ट ऑफ द टाइम ये होता है कि 1.5 लाख जो लिमिट है, जो टैक्स बेनिफिट का लिमिट है, वो एग्जॉस्ट हो जाता है। तो इस स्थिति में आप एडिशनल आपका जो NPS contribution जो सैलरी से कटा हुआ है वो आप इनकम टैक्स सेक्शन 80 C C D one B के अंतर्गत क्लेम कर सकते हैं। एज पर दिस सेक्शन आप 50,000 तक का एडिशनल बेनिफिट NPS में निवेश करके ले सकते हैं।
सर, अगला सवाल भी टैक्स के लिए। सब्सक्राइबर लिखते हैं, क्या मुझे 50,000 के एडिशनल टैक्स बेनिफिट के लिए टीयर टू अकाउंट में पैसे जमा करने होंगे?
अ, सबसे पहले तो मैं सबको ये बताना चाहूँगा कि जो भी टैक्स बेनिफिट अवेलेबल है वो सिर्फ और सिर्फ टीयर वन के लिए है। टीयर टू में इन्वेस्टमेंट के लिए कोई भी टैक्स बेनिफिट नहीं है। तो इसके लिए जो आपने जो सवाल पूछा है कि 50,000 एडिशनल टैक्स बेनिफिट के लिए मुझे टीयर टू में डालना पड़ेगा क्या, तो नहीं, 50,000 का एडिशनल टैक्स बेनिफिट बेनिफिट के लिए आपको टीयर वन में ही पैसा निवेश करना पड़ेगा। टीयर टू एक एडिशनल इन्वेस्टमेंट अकाउंट दिया गया है सब्सक्राइबर के लिए, ये कंपलसरी नहीं है, आप चाहे तो उसे एक्टिवेट कर सकते हैं। ये बिल्कुल म्यूचुअल फंड की तरह काम करता है, जिसमें आप कभी भी पैसा डाल सकते हो, कभी भी निकाल सकते हो। तो टीयर टू के इन्वेस्टमेंट के बारे में और टीयर टू अकाउंट कैसे ओपन करते हैं, इसकी विस्तृत चर्चा हमने एक अलग से वीडियो में की है जो हमारे इस चैनल पर उपलब्ध है। तो again my request is that आप उस वीडियो को देखें, उसमें आपको सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे।
मैं अपना मोबाइल नंबर और email ID NPS account में कैसे अपडेट कर सकता हूँ?
रश्मि, हम लोग ये हर वक्त सलाह देते हैं कि सब्सक्राइबर के NPS account में उसका email id तथा उसका मोबाइल नंबर का अपडेट होना अत्यंत महत्वपूर्ण है। तुम तो जानते हो कि हम C R N S D L C R A की तरफ से काफ़ी सारे अलर्ट्स सब्सक्राइबर के रजिस्टर्ड मोबाइल या email id पर भेजते हैं। ये तो हुई बात हम जो अलर्ट भेजते हैं उनके मोबाइल नंबर पर, लेकिन इतना ही नहीं, सब्सक्राइबर फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस और कुछ नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस भी ओटीपी के द्वारा, वन टाइम पासवर्ड के द्वारा खुद कर सकता है और ओटीपी मोबाइल नंबर और email id पर ही भेजा जाता है। उसमें से एक महत्वपूर्ण ट्रांजैक्शन है अपना login ID password instant reset करने का। तुम तो जानती हो कि लॉगिन आईडी पासवर्ड इंस्टेंट करने के लिए सब्सक्राइबर को एक ओटीपी भेजा जाता है, वो ओटीपी यूज़ करके तुरंत पासवर्ड रीसेट होता है और सब्सक्राइबर अपना अकाउंट फिर से लॉगिन कर सकता है। तो इसके लिए मोबाइल नंबर और email id account में अपडेटेड रहना बहुत ही ज़रूरी है।
और सब्सक्राइबर अपना mobile नंबर और email id खुद अपने account में अपडेट कर सकते हैं अपना लॉगिन यूज़ करके। अगर उसका पासवर्ड लॉक हो गया है और उसको mobile number update करना है, फिर भी mobile नंबर और email id update करना है, तो उसको अपने नोडल ऑफिस के पास जाना पड़ेगा और नोडल ऑफिस उसको पासवर्ड रीसेट करके दे देगा।
सर, अगला सवाल भी सब्सक्राइबर के account अपडेशन से रिलेटेड है, जिसमें सब्सक्राइबर लिखते हैं, मैंने account खोलते समय नॉमिनेशन डिटेल्स नहीं दिए थे, क्या मैं इसे अपडेट कर सकता हूँ? उसके लिए मुझे क्या करना होगा?
रश्मि, नॉमिनेशन डिटेल्स अपने account में होना बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप सभी सहमत होंगे मुझसे कि ये नॉमिनेशन डिटेल्स किसी अनफॉर्चुनेट इवेंट में काम आते हैं और इसी को ध्यान में रखते हुए हमने account ओपनिंग के टाइम नॉमिनेशन को मैंडेटरी बनाया गया है। That means for fresh account opening nomination details has to be there. Okay, लेकिन आपने जैसे कहा है कि आपका डिटेल नॉमिने account में नॉमिनेशन डिटेल्स अपडेटेड नहीं है, तो मेरी राय में आप उसको उसे तुरंत अपडेट करना चाहिए। और इसे अपडेट करने के लिए आपको एस टू फॉर्म, जो कि subscriber details change request form है, वो भरकर आपके ऑफिस में सबमिट करना है। आपका ऑफिस हमारे सिस्टम में लॉगिन करके तुरंत अपने नॉमिनेशन आपके नॉमिनेशन डिटेल्स अपडेट कर देगा।
सर, अगला सवाल जो है वो मल्टीपल प्राण के रिलेटेड है, जो अक्सर गवर्नमेंट सेक्टर में देखा जाता है। हालांकि गवर्नमेंट सेक्टर के साथ साथ ये सवाल दूसरे सेक्टर के सब्सक्राइबर के लिए भी एप्लीकेबल होता है। इस क्वेश्चन में सब्सक्राइबर लिखते हैं, पहले मैं स्टेट गवर्नमेंट में कार्यरत था, जहां से मुझे प्राण मिला था और उसमें नियमित कटौती भी हो रही थी, लेकिन हाल ही में मेरा अपॉइंटमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट में हुआ है और यहाँ मेरे ऑफिस ने नया प्राण जनरेट किया है। अब मेरे पास दो प्राण है, तो मुझे क्या करना चाहिए?
आ, हमने हमारे प्रेजेंटेशन में आपको प्राण के एक यूनिक फीचर्स के बारे में बताया था और वो है पोर्टेबिलिटी ऑफ प्राण। इसका मतलब है आप जहाँ पे भी जाते हो, चाहे लोकेशन चेंज करते हो या फिर चाहे जॉब चेंज करते हो, आपको दूसरा प्राण करने जनरेट करने की ज़रूरत नहीं, आपका एग्जिस्टिंग प्राण ही कंटिन्यू हो सकता है। तो आपने जब सेंट्रल गवर्नमेंट सर्विस ज्वाइन की तब एक्चुअली आपको वही प्राण जो आपको पहले सेक्टर में दिया गया था उसे आपको कंटिन्यू करना चाहिए था, जो कि आपके दो प्राण अभी जनरेट हुए ही है, तो आपको ये दो प्राण मर्ज करवा के किसी एक प्राण को ही कंटिन्यू रखना पड़ेगा। और इस प्राण मर्जिंग के लिए आपके एग्जिस्टिंग ऑफिस को NSDL CRA यानी हमको एक रिटर्न रिक्वेस्ट भेजनी पड़ेगी। NSDL CRA आपकी रिक्वेस्ट को प्रोसेस करेगा और एक प्राण बंद कर देगा और उस प्राण से ट्रांजैक्शंस यानी आपका अमाउंट जो उस प्राण में क्रेडिट हुआ था उसे निकाल कर एक आपका जो एक्टिव प्राण है उसमें ट्रांसफ़र कर देगा।
सर, एक काफ़ी अच्छा सवाल सब्सक्राइबर ने पूछा है, जो पूछते हैं जीपीएफ में लोन लेने की सुविधा उपलब्ध है और इमरजेंसी में पैसे निकाल भी सकते हैं, क्या NPS में ये सुविधा उपलब्ध है?
रश्मि, NPS से लोन लेने की कोई सुविधा अभी उपलब्ध नहीं है, लेकिन अगर सब्सक्राइबर चाहे तो अपनी ज़रूरत के लिए इस बीच कुछ पैसे ज़रूर NPS से निकाल सकता है।
इसे हम पार्शियल विड्रॉल कहते हैं। सब्सक्राइबर कुछ चंद ज़रूरतों के लिए ज़रूरतों के लिए जैसे घर खरीदना है या फिर बच्चों की हायर स्टडीज़ या फिर कोई क्रिटिकल इलनेस, तो उसके लिए अपने कंट्रीब्यूशन का 25 परसेंट, आई रिपीट, अपने कंट्रीब्यूशन का 25 परसेंट, इसमें गवर्नमेंट कंट्रीब्यूशन नहीं रहेगा, तो अपने कंट्रीब्यूशन का 25 परसेंट आप इन ज़रूरतों के लिए अपने कार्यकाल में निकाल सकते हो और ऐसा आप अपने पूरे कार्यकाल में तीन बार कर सकते हो। और ये पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन है। आप अपना प्रान और पासवर्ड यूज़ करके आप इस हमारे सिस्टम में लॉगिन कर इस रिक्वेस्ट को इनिशिएट कर सकते हो। लेकिन मेरे ये रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर ज़रूरत हो तो ही अपने NPS account से पैसे निकालो, क्योंकि जितना आप पैसा निकालोगे उतना आपका NPS कॉर्पस, जो terminal corpus at the time of retirement जिससे आपको पेंशन मिलती है, वो कम हो जाएगा और उसका असर आपकी पेंशन अमाउंट पे होगा।
सर, अगले दो सवाल जो है वो NPS से एग्जिट के बारे में लिखा है। इस क्वेश्चन स्लिप में सब्सक्राइबर लिखते हैं, रिटायरमेंट के समय अगर मुझे NPS के कॉर्पस को यूज़ करने की ज़रूरत ना हो या उस समय NPS से एग्जिट का उचित समय ना हो, फिर भी मुझे NPS से विड्रॉल करना होगा या कोई और विकल्प है?
हाँ, ये बिल्कुल संभव है। आपके पास विड्रॉल के अलावा भी ऑप्शन उपलब्ध है रिटायरमेंट के समय। जैसा कि आपने कहा कि हो सकता है आपको किसी दूसरे अन्य सोर्सेज से या फिर अलग-अलग इन्वेस्टमेंट जो आपने की है उससे आपको कुछ पैसे मिल, मिलने वाले हो रिटायरमेंट के टाइम और आपको पैसे की NPS से विड्रॉल करने की ज़रूरत ना हो, तो इस स्थिति में आप अपने NPS से विड्रॉल को डिफ़र कर सकते हैं। और ये डिफरमेंट की प्रोसेस जो है वो भी ऑनलाइन है, सब्सक्राइबर खुद इसे इनिशिएट कर सकता है और अपना विड्रॉल डिफ़र कर सकता है। अपना विड्रॉल डिफ़र करके वो 70 साल की आयु तक NPS से जुड़ा रह सकता है। और एक बात, डिफरमेंट, कंटिन्यूएशन और विड्रॉल, ये जो अलग-अलग ऑप्शंस सब्सक्राइबर को रिटायरमेंट के टाइम उपलब्ध है, उसके लिए हमने एक डिटेल्ड वीडियो बनाया गया है जिसमें आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिलेगी और ये वीडियो हमारे इस चैनल पर उपलब्ध है। तो आप बस मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप उसे देखें और इसके बारे में पूरी जानकारी ले लें।
सर, अगला सवाल है, क्या मैं रिटायरमेंट के बाद पूरा पैसा निकाल सकता हूँ? मुझे पेंशन नहीं चाहिए।
ये सवाल अक्सर हमें सभी प्रोग्राम में पूछा जाता है, लेकिन एक बात आप समझ लो कि NPS एक रिटायरमेंट स्कीम है जहाँ पे आप अपने कार्यकाल में NPS कॉर्पस जमा करते हैं और रिटायरमेंट के समय यही कॉर्पस से आपको पेंशन दी जाती है। तो ये सुनिश्चित करने के लिए कि आपको अच्छी पेंशन की राशि मिले, इससे आप पूरी की पूरी जो NPS कॉर्पस है वो आप निकाल नहीं पाते हो। तो आप कितना निकाल पाओगे? तो आप मैक्सिमम 60% जो आपकी जमा राशि है रिटायरमेंट के टाइम वो आप लमसम यानी कैश के रूप में ले सकते हो और मिनिमम 40% आपको यूटिलाइज करने पड़ेंगे Pension खरीदने के लिए, जिससे आपको मंथली पेंशन मिलेगी। और ये अगर आप ज़्यादा पेंशन चाहते हो तो आप पूरी की पूरी राशि जो है आपका कॉर्पस है वो आप पेंशन खरीदने के लिए यूटिलाइज कर सकते हो, जिससे आपको ज़्यादा पेंशन मिलेगी। और ये सब प्रक्रिया फिर से मैं बोलूँगा कि ये सब प्रक्रिया पूरी ऑनलाइन है। वो सब्सक्राइबर खुद रिक्वेस्ट इनिशिएट कर सकता है और इनिशिएट करने के बाद अपने ऑफिस से ऑथराइज करवा के उसे पेंशन स्टार्ट कर सकता है। इसकी भी जानकारी हमने एक अलग वीडियो में दी है जो कि हमारे इस चैनल पर है, आप इसे ज़रूर देखें।
सर, इस सेशन का ये आखिरी सवाल है। इसमें सब्सक्राइबर लिखते हैं, NPS से जुड़े कई सारे सवाल हमारे मन में हैं, उनका निवारण कैसे होगा? इसके अलावा कई बार हमारी शिकायत हमारे नोडल ऑफिस नहीं सुनते हैं, तो इसके लिए क्या किया जाए?
सब्सक्राइबर की सुविधा के लिए हमने NPS से जुड़ी सारी जानकारी हमारी वेबसाइट पे उपलब्ध कराई है। यही नहीं, हमारे रोज़ाना जो इंटरेक्शन होता है सब्सक्राइबर के साथ या फिर नोडल ऑफिस के साथ, उसके बेसिस पे हमने एक कॉम्प्रिहेंसिव FAQs, frequently asked questions बनाए हैं, जो कि NPS से जुड़े सारे क्वेश्चन और आंसर का एक कलेक्शन है और ये FAQ हमारे वेबसाइट पे उपलब्ध है। आई एम श्योर कि वो FAQ आप अगर पढ़ेंगे तो आपके सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा। लेकिन अगर इसके बावजूद भी NPS की सर्विसेज लेने के टाइम अगर सब्सक्राइबर को कुछ शिकायत है तो वो हमारी सिस्टम में आके उसे दर्ज कर सकते हैं। इसके लिए NSDL CRA यानी हमने एक सेंट्रलाइज प्लेटफॉर्म बनाया है जिसे central grievance management system CGMS कहते हैं। यहाँ पे शिकायत दर्ज होने से लेके उसके रिजोल्यूशन तक सारी प्रक्रिया ऑनलाइन होती है। सब्सक्राइबर दो तरीके से ग्रीवेंस रेज कर सकता है। एक, अपने अकाउंट में लॉगिन करके या मोबाइल ऐप के ज़रिए ग्रीवेंस मेनू में जाके ग्रीवेंस दर्ज कर सकता है, और दूसरा, हमारी कॉरपोरेट वेबसाइट पे सब्सक्राइबर कॉर्नर के ऑप्शन में जाकर लॉग ग्रीवेंस या इंक्वायरीज के ऑप्शन पे सिलेक्ट करके सब्सक्राइबर अपनी ग्रीवेंस तथा NPS रिलेटेड कोई भी जानकारी के लिए रिक्वेस्ट रेज कर सकता है।
इसी के साथ हम ये क्वेश्चन आंसर सेशन कंप्लीट करते हैं। आशा करते हैं आपके सारे सवालों का जवाब हम दे पाए। अगर फिर भी आपके मन में NPS से जुड़े कोई और सवाल है तो आप हमारी वेबसाइट पे जाकर सब्सक्राइबर कॉर्नर में सवाल पूछ सकते हैं। आपके सवालों का जवाब देने में हमें खुशी होगी। धन्यवाद।